जय हिंद सभी डिफेंस pensioner बंधु। आप सबको मालूम है कि हम सब का पेंशन माइग्रेट हो रहा, प्रवासन हो रहा और पिछले एक सप्ताह में करीब ढाई लाख pensioner एक झटके में उनका प्रवासन हो गया, माइग्रेशन हो गया। और जिस तरह से माइग्रेशन बढ़ रहा है, इसी तरह से हम बंधुओं की परेशानियां भी बढ़ रही है और उसी परेशानियां से निजात दिलाने के लिए मैं यह वीडियो आपके लिए sparsh ट्रेनिंग के लिए बनाते रहता हूं। जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए, आज जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूं, करीब 26 लाख pensioner का sparsh में माइग्रेशन हो चुका है और इसमें आर्मी के करीब 19.4 लाख हैं, डिफेंस सिविलियन 4.6 लाख हैं और इंडियन एयरफोर्स का, जिसका कि इस सप्ताह सबसे ज़्यादा हुआ है, 1.3 लाख है और नेवी के करीब 71,000 है। तो यह तो है किस तरह से तेज गति से हो रही है और ऐसा माना जा रहा है कि इस मही इस साल के यानी कि 2023 के अंत तक, दिसंबर तक 100% माइग्रेशन हो जाएगा। जैसे जैसे माइग्रेशन की दर बढ़ रही है, आप सबको पता होगा कि हमारी मानसिक पीड़ा और उत्पीड़न, मेंटल एगोनी और हरासमेंट भी बढ़ रही है। और यही सबको ध्यान में रखते हुए sparsh टीम की सेना ने भी कई तरह की जो कि पहले समस्याएं आती थी, उन सभी समस्याओं को दूर करने की, रेक्टिफाई करने की शुरू की है और इसे फुल्ली रिलायबल, विश्वसनीय बनाने का प्रयास किया है। अधिकतम में से हम लोग में से अधिकतम डिफेंस pensioner को एसएमएस आ चुका होगा बैंक से। अगर अभी तक माइग्रेशन नहीं हुआ, इस महीने में ही आया, यानी कि इस अगस्त 2023 में अगर बैंक से एसएमएस आया है कि आपका pcda प्रयागराज के डायरेक्टिव के अनुसार माइग्रेशन हो चुका है, तो यह समझ लीजिए कि अगस्त महीने से आपका पेंशन sparsh के द्वारा ही आएगा और अगले एक सप्ताह से लेके एक महीने तक में आपको आगे की कार्रवाई से भी सूचित करते रहा जाएगा। जैसे कि यूजर आईडी आएंगे, password आएंगे, PPO number आएंगे, तमाम आपको इन्फॉर्मेशन देते जाएंगे। तो इस तरह से इसके कई तरह की चरण हैं, उन सारी चरण को मैं आज यहाँ कवर करने जा रहा हूं, जिसमें कि आपके सबसे पहला तो यह काम करना है कि घबराना नहीं है, पजल नहीं होना है और आप हमारे साथ बने रहेंगे तो बिल्कुल ही मान लीजिए कि सुरक्षित हैं। और आप सबों का इस वीडियो के द्वारा मैं धन्यवाद भी देता हूं, शुक्रिया भी करता हूं कि आप हमें प्यार दे रहे हैं, हमारे चैनल को निरंतर हमारी चैनल की वृद्धि हो रही है, विकास हो रही है। और इसी तरह से अगर आपने हमारे चैनल में पहली बार आए हैं और सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अवश्य ही सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे चैनल को भी आपकी तरह ही विकास वृद्धि का एक अच्छा अवसर मिले और हम आपके लिए एक बड़ी टीम, स्किलफुल टीम लाएं जो कि बेहतर एडिटिंग और इन डेप्थ नॉलेज आपके लिए मुहैया करा सके।
और बेल आइकन को तो अवश्य ही पुश करें ताकि आपको हर वीडियो जो मैं अपलोड करता हूं उसकी जानकारी आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे। जैसा कि pcda प्रयागराज अथॉरिटी के द्वारा दावा प्रस्तुत किया जा रहा है कि यह sparsh pension अब और ज़्यादा उत्कृष्ट, एक्सेलेंट हो गया है, पारदर्शी हो गया है, ट्रांसपेरेंट हो गया, यानी कि हर सिस्टम हर स्टेक होल्डर को दिखने शुरू हो गए हैं, विश्वसनीय हो गए हैं और समयबद्ध तरीके से करने के लिए कटिबद्ध भी हो गया। यह सब तो उनकी दावा है, पर क्या असलियत है यह हम सबको मालूम है। जैसा कि हम सब जान रहे हैं कि यहाँ पर यह एक ऑटोमेटिक प्रोसीजर है, पेंशन डिसबर्समेंट, सैंक्शन, इसमें हर कुछ बैंक का रोल सिर्फ बैंकर की भांति यानी कि ट्रांजैक्शन करने का होगा। जब आपका पेंशन sparsh में माइग्रेट हो जाएगा तो वहां से आप शिकायत भी दर्ज कर सकते हैं, अपने टाइम बाउंड ट्रैकेबल आप शिकायत दर्ज कर लीजिए, उसे देखिए और पीपीओ डाउनलोड कर लीजिए, फॉर्म 16 कर लीजिए, लाइफ सर्टिफिकेट अपलोड कीजिए, उसका स्टेटस देख लीजिए, पेंशन से संबंधित तमाम जानकारियां आपको मिलेगी। तो ये सब कहाँ मिलेगी? H T T P S colon double slash sparsh dot defence pension dot gov in पर, जिसमें कि आपको दो चीज लॉगिन करने के लिए जरूरत होते हैं, यूजर आईडी और password. अब मैं आपको अगर चरणबद्ध तरीके से बताऊं तो प्रथम चरण में कुछ जो डिफेंस pensioner हैं जो कि 2016 के बाद रिटायर हुए थे, उनका सक्सेसफुली माइग्रेशन लगभग हो चुका है। दूसरे चरण में वे लोग हैं जिनका कि जिनका कि रिटायरमेंट 2006 से 16 के बीच है, जो कि अभी लगातार निरंतर चल रहा है। और उसके बाद है माइग्रेशन जो उनका होगा जो कि 2006 से पहले के रिटायरी हैं, तो उनका भी थोड़ा बहुत चल रहा। तो आज 26 लाख करीब हो चुका है, तो इसमें अधिकतम लोग का हो चुका है। ऐसा कयास लगाया जा रहा है कि टोटल डिफेंस pensioner 35 लाख है, जिसमें कि 26 लाख का हो चुका, यानी कि आप समझ सकते हैं कि मात्र 9 लाख ही बचे हुए हैं। इसके लिए टारगेट टाइम दिसंबर 2023 तक दिया गया है, जिसमें कि हर लोगों का प्रवासन हो जाएगा। अब यहां बात यह है कि आपके लिए क्या एक्शन लेना है माइग्रेशन के बाद। तो सबसे पहला तो मैं यही बोल दूं कि कोई पजल नहीं होना, यही आपका एक्शन है और कोई भी एक्शन आपको नहीं लेना है। ऐसा कुछ भी नहीं करना, कहीं पेमेंट करना, कहीं कुछ फॉर्म भरना, ये करना वो करना, यह है बिल्कुल ऑटोमेटिक है, ग्रेजुअली है, सबका होगा, जो कि सीडीए के द्वारा टीम बनाया गया, pcda स्पोर्ट्स टीम टीसीएस के द्वारा बैकएंड सपोर्ट है। इसके लिए विलिंगनेस सर्टिफिकेट की एक बार प्रावधान चली थी, साल डेढ़ साल पहले वेबसाइट में था, लेकिन अभी वो हटा दिया गया, यानी कि आपसे विलिंगनेस नहीं लिया जाएगा, जबरदस्ती आपका माइग्रेशन कर दिया जाएगा। अगला मुद्दा आता है एनुअल लाइफ सर्टिफिकेट आप कहाँ जमा करें, अभी तक तो बैंक में जमा करते थे, तो इसे जमा करने के कई तरीके हैं। पहला तो तरीका sparsh पोर्टल में ही कर लीजिए, उसमें बायोमेट्रिक अगर डिवाइस आप रखते हैं, फिंगर स्कैनर, तो उसके द्वारा कर लीजिए। अगर आप टेक्नो फ्रेंडली हैं तो जीवन प्रमाण फेस रीडिंग ऐप है, वह डाउनलोड कर लीजिए उसके द्वारा, जो कि गूगल प्ले स्टोर में भी अवेलेबल है। नहीं तो आप वहां से एमएलसी भर लीजिए, उसको प्रिंट कर लीजिए, फिर से गजटेड अफसर से साइन करा के अपलोड करा लीजिए। तो इस तरह से कई तरह की हैं। और इसके साथ ही आपके कॉमन सिटीजन सर्विस सेंटर जो हैं, जो पेंशन को सपोर्ट करते हैं, उनके पास जा सकते हैं। सीडीए के, डिफेंस के जो उनके रिकॉर्ड ऑफिस हैं या कई आर्मी स्टेशंस हैं, एयरफोर्स स्टेशन है, वहाँ भी sparsh के सर्विस सेंटर बनाए गए हैं, वहाँ पर भी जाके आप ले सकते हैं। या फिर sparsh पोर्टल पर ही जाके कई तरह की सर्विस सेंटर हैं, उनके लिस्ट अवेलेबल हैं, वहाँ भी आप कर सकते हैं। अब आपका माइग्रेशन अगर हो गया तो क्या करना है, तो यह तो आप जान ही गए होंगे कि pcda प्रयागराज के द्वारा यह ऑटोमेटिक किया जाता है और आपके मोबाइल में या रजिस्टर्ड ईमेल में भी बैंक के द्वारा सबसे पहला तो एसएमएस आ जाएगा, उसके बाद sparsh टीम के द्वारा आपके पास यूजर आईडी और password आना शुरू हो जाएंगे। अब बात यह आती है कि हम sparsh पोर्टल कैसे एक्सेस करें, तो आपको मैंने वेबसाइट बता ही दिया, sparsh defence pension dot gov dot in जाके कीजिए। लॉगिन में आपको जो यूजर आईडी आए हैं उसको कीजिए, password में डालिए, उसके बाद रीसेट करके आप कर सकते हैं। वहां पर आपको पेंशन से रिलेटेड सभी डाटा दिखेंगे, पीपीओ दिखेंगे, पेंशन क्रेडिट किस दिन को हुआ, कितने हुए, फॉर्म सिक्सटीन ए बी दिखेंगे, टैक्स कितना कटा, एनुअल लाइफ सर्टिफिकेट आपका कब जमा हुआ था, आपने अगर कोई क्वेरी रेज किया है, तो ये सब चीज़ दिखता। अब बात ये आती है कि अगर आपका पेंशन माइग्रेट हो गया, यह तो एसएमएस आ गया, लेकिन अभी तक यूजर आईडी और password नहीं आया, तो क्या करेंगे? तो sparsh पोर्टल में जैसे ही जाएंगे वहां एक पॉपअप विंडो, चाइल्ड विंडो आता है, जिसमें लिखा हुआ आइडेंटिफिकेशन, माइग्रेशन स्टेटस पता करने के लिए। वहां ब्लू एक लिंक है, उसे क्लिक here करेंगे। क्लिक here जैसे करेंगे आपको लेफ्ट साइड में ड्रॉप डाउन मेनू आएगा, जिसमें आपको रेजिमेंट नंबर, सर्विस नंबर डालना है, अकाउंट नंबर डालना है, old PPO number, old e PPO number डालना है, sparsh ppo number डालना है। इन चारों में से आपके पास रेजिमेंट नंबर तो होगा ही, अकाउंट नंबर होगा ही, यह दोनों आप सेलेक्ट कर लीजिए। कोई भी एक ही चीज़ देना है। अगर रेजिमेंट नंबर देते हैं तो चेक सफिक्स दीजिए विदाउट डैश करके। राइट साइड में आपको अकाउंट नंबर या सर्विस नंबर डालना है। यहाँ कैप्चा दीजिए, कैप्चा देके जैसे करेंगे आपको तमाम जानकारी आपको आ जाएगी। अगर माइग्रेशन हुआ उसमें क्या क्या होंगे, ओरिजिनल ppo number आपका जो ई पीपीओ रहा था वो क्या है, आपका नाम क्या है, sparsh ppo number जो अब जनरेट हुआ है यह रहेगा, आपके रेजिमेंट नंबर रहेंगे, आपके आधार नंबर रहेंगे, पैन नंबर रहेंगे, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेंगे, आइडेंटिफिकेशन ड्यू कब है अगला यह भी रहेंगे, अब माइग्रेशन आपका किस डेट को हुआ ये सब होंगे। तो ये तमाम इंफॉर्मेशन आ गया। आपको क्या करना है, यहां से आपको sparsh ppo number नोट कर लेना है और यही sparsh ppo number आपका यूजर आईडी बनने वाला है। अगर आप रेगुलर pensioner हैं तो इसमें जीरो वन ऐड कर दीजिए और फैमिली pensioner हैं तो जीरो टू ऐड कर दीजिए।
इसी का इस्तेमाल करके आप फॉरगेट password लिंक इस्तेमाल कीजिए, वहां पर आपके ओटीपी आएंगे, आप इसे जनरेट कर लीजिए, उसे रीसेट कर फिर परमानेंटली आप स्टोर कर सकते हैं। आपका यूजर आईडी जो यह sparsh pension sparsh PPO number है, यह सदा के लिए सेम रह जाएंगे। password आप हमेशा चेंज करते रह सकते हैं। इसी चीज़ को pcda के ही pcda dot nic dot in पर भी है, आपके माइग्रेशन चेक करने का प्रावधान, वहाँ भी चेक कर सकते हैं। लेकिन तत्काल अभी महीना दो महीना से करीब pcda का वेबसाइट चल नहीं रहा है, तो आप sparsh पर ही कर लीजिए। अगर आपको यहाँ भी नहीं पता चल रहा है, बिल्कुल ही लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, तो आप टोल फ्री नंबर जो है उनका one eight double zero one eight zero five three two five पर कॉल कीजिए। अभी ऐसा कहा जा रहा है कि उसके काफ़ी लाइन बढ़ गए हैं और ज़्यादा कस्टमर केयर के एग्जीक्यूटिव बैठने लगे हैं, तो बेहतर ज़्यादा संभावनाएं होती है कि आपकी क्वेरी, आपको शिकायत को बेहतर से लिया जाएगा। इसके साथ ही सीडीए सर्विस सेंटर भी हैं जो कि लगभग हर ज़िला में कवर हो रहे हैं, वो कि आपको मदद कर सकते हैं। आप एक बार जब sparsh pension में सक्सेसफुली लॉगिन कर लेते हैं तो आपको सब कुछ जानकारी, यानी कि डीए से रिलेटेड, चाहे आपका रिवीजन कब हुआ है और भी क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं, ये सब ऑटोमेटिकली वहाँ दिखेंगे। और अगर कोई शिकायत है तो भी कर सकते हैं। आपको करंट मंथ में कितना आया, और यह आपको जानकारी बता दूं कि sparsh pension का अभी तक जो आता है वो करीब मंथ के लास्ट डे में आता है और इवनिंग में करीब आज दस, साढ़े दस, ग्यारह बजे रात में भी आता है। लेकिन उसका एडवांस एसएमएस जो है आपके ईमेल पर भी और मोबाइल पर भी एसएमएस ये तीन से चार दिन पहले आ जाते हैं कि इतना अमाउंट क्रेडिट होने वाले हैं, और बाद तक भी आते रहते हैं तीन चार दिन की इतना अमाउंट क्रेडिट हुए। तो आपको तो यह पता लग जाएगा कि पहले बैंक से जब आते थे एसएमएस तो उसके डिटेल रहते थे, इतना बेसिक पेंशन, इतना डीए, इतना डिडक्शन, इतना टैक्स, ये सब ये सब अलग तरह का। अब चूंकि माइग्रेशन हो चुका है तो इस तरह से नहीं आता है। आपका जब बैंक से ही आएगा उसमें यूटीआर नंबर वगैरह रहेंगे, तो आप समझ जाइए यह आरबीआई के साइट जो है कुबेर साइट, वहाँ से डायरेक्टली डेबिट करके आपके अकाउंट में क्रेडिट होते हैं। तो यहाँ जो पेंशन डिसबर्सिंग एजेंसी था यानी कि बैंकर्स थे, उनके रोल को एलिमिनेट कर दिया गया है ताकि उस कमीशन को बचाया जा सके और भारत के नागरिक के लिए, भारत के विकास के लिए लगाया जा सके, चाहे जो भी सोच रही हो। तत्काल तो यह बात सत्य है कि हम pensioner को काफ़ी तकलीफ हो रही है, यह तकलीफ हो रही है क्योंकि हम इतने टेक्नो फ्रेंडली नहीं हैं, मोबाइल को यूज नहीं कर पाते हैं, हमारे पास या तो स्मार्टफोन नहीं है या स्मार्टफोन है तो हम स्मार्टली यूज नहीं कर पा रहे। और इसी समस्याओं को सुलझाने के लिए मैं Narendra Kumar, wellness consultant entrepreneur, आप सबों के साथ सदैव अपना ट्रेनिंग सेशन चला रहा हूं, ताकि आपको किसी भी प्रकार की परेशानी हो आप हमारे कमेंट सेक्शन को इस्तेमाल कीजिए, वहां लिखिए, मैं वन टू वन रिप्लाई देने का प्रयास करूंगा, आपके तमाम समस्याओं को सुलझाऊंगा।
हम उम्मीद करते हैं कि sparsh और बेहतर पोर्टल बने जो कि रियली जो दावा प्रस्तुत कर रहा है विश्वसनीय बने, यूजर फ्रेंडली बने और जो बिल्कुल ही नहीं जान रहे हैं, जो 80 साल के हैं, सीनियर सिटीजन हैं, उनके लिए भी ऐसी व्यवस्था की जाए, डोर स्टेप स्पर्श टीम की जाए, इस तरह से ट्रेनिंग हो। जैसे मैं अभी ट्रेनिंग दे रहा हूँ यूट्यूब के मार्फत, लेकिन वो लोग जो कई महिला फैमिली pensioner हैं उनके पास यह यूट्यूब वीडियो भी नहीं जा पाता है। तो यह हम सबों पर जिम्मेवारी है, हम तमाम डिफेंस pensioner पर जिम्मेवारी आती है कि हम उन्हें भी ट्रेन करें और सबसे पहले तो यही सांत्वना दें कि उन्हें घबराने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल तसल्ली से रहें, पेंशन बंद नहीं होगा। माइग्रेशन होते ही लाइफ सर्टिफिकेट आप साल के अंदर जरूर जमा कर लें। यहाँ यह भी फ्लेक्सिबिलिटी दी जाती है कि जब भी आपने जमा किया लाइफ सर्टिफिकेट, वहाँ से एक साल तक बाद तक आपको काउंट होगा, तो साल भर में कभी भी आप लाइफ सर्टिफिकेट जमा कर लीजिए। तो यह तो है तमाम जानकारियां sparsh से रिलेटेड। मैं इसी तरह से आगे की वीडियो में भी sparsh ट्रेनिंग जारी रखूंगा। तो आज मुख्य मकसद यही था कि 26 लाख हो गए हैं, इसमें हमारे कई भारतीय वायुसेना के pensioner पजल हो गए हैं, उन्हें लगातार एसएमएस आ रहे हैं, आपका माइग्रेट हो गया, उन्हें पता नहीं चल रहा क्या करें क्या ना करें। तो तत्काल आप कुछ भी ना करें, जस्ट वेट करें, एक सप्ताह से महीने के अंदर आपको यूजर आईडी password मिल जाएगा, उसे इस्तेमाल कर आप sparsh pension को लॉगिन करें, रीसेट कर लें एक बार password, और फिर सारी सुविधा का उठाएं जो कि अभी तक बैंक से उठा रहे थे। धीरे धीरे समय लगेगा और वहां पर आप जाके अपने सारे समस्याओं को सुलझा सकते हैं, देख सकते हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद। मैं शुभकामनाएं देता हूं sparsh टीम को कि इसके लिए जो उन्होंने दावा दिया है एक्सेलेंट करें, टाइमली करें, रिलायबल करें, ट्रांसपेरेंट करें, पेपरलेस करें, फ्री फ्रॉम ह्यूमन एरर्स करें, सारे मिस्टेक, डिले, नेग्लिजेंस कहीं ना हो, क्योंकि यह ऑटोमेटिक पेंशन सिस्टम है। तो इन सारे दावा में वो सफल हो, यही तमाम शुभकामनाओं के साथ आप सब भी हमारे डिफेंस pensioner बंधु स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और अपने चेतना स्तर को बढ़ाते रहें, डिजिटली लिटरेट होते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद नरेंद्र कुमार वेलनेस कंसल्टेंट की ओर से। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अवश्य ही सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं, जय हिंद।